देखिए आज हम आप लोगों को, ठीक है, आज आप लोगों को हमने पढ़ाया था उस दिन कि नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन, ठीक। अब नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन हमने आप लोगों को पढ़ाया था, जो हमने परिभाषाएँ आपको बता दी कि नाभिकीय विखंडन क्या होता है और नाभिकीय संलयन क्या होता है। देखिए हमने बताया था आपको नाभिकीय विखंडन जो आपका होता है, जब कोई भारी नाभिक हल्के जितने दो या दो से अधिक हल्के नाभिकों में टूट जाता है या फिर उसमें बदल जाता है, तो उसे हम कहते हैं नाभिकीय विखंडन। और आगे आपकी परिभाषा लिखी हुई है नाभिकीय संलयन क्या होता है। अब इसमें क्या होता है, जो वह प्रक्रिया यानी जिसमें दो हल्के हल्के नाभिक जुड़ करके एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं, वो आपकी कहलाती है नाभिकीय संलयन। अब हमने आपको परिभाषाएँ विद रिएक्शन विद एग्जाम्पल हमने आप, आप, आपको करा दिया था। आज हम आपको बताने वाले हैं कि नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में अंतर क्या होता है, ठीक। तो हम चलो इसको समझाते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम बताएँगे नाभिकीय विखंडन और फिर उसके बाद नाभिकीय संलयन। अब देखते हैं इसमें आपका लिखा हुआ है नंबर एक जो होता है नाभिकीय विखंडन जो आपकी प्रक्रिया होती है यह आपकी एक कृत्रिम, तो इसे कहेंगे यह एक, यह एक कृत्रिम, यह एक कृत्रिम प्रक्रिया है, यह एक कृत्रिम प्रक्रिया है, ठीक, प्रक्रिया है। ध्यान दीजिए, जो आपकी नाभिकीय विखंडन होती है यह एक, लिखा हमने एग्जांपल आपका लिखा हुआ है एक, यह एक कृत्रिम प्रक्रिया है। देखिए होता क्या है, नाभिकीय विखंडन जो प्रक्रिया होती है इसको मानव द्वारा ही संपन्न किया जाता है। किसके द्वारा? मानव के द्वारा, क्योंकि यह कोई ऐसी प्रक्रिया कि अपने आप नहीं होती है। जब तक इसे मानव क्रिया इसको नहीं करेंगे तब तक यह प्रक्रिया नहीं होती है। और कृत्रिम का अर्थ होता है जो मानव से के द्वारा किया जाता है। तो यह जो आपकी विखंडन प्रक्रिया होती है यह एक कृत्रिम प्रक्रिया है। अब नाभिकीय संलयन जो होता है तो इसमें आपका नंबर एक होता है कि यह एक, यह एक प्राकृतिक, यह एक प्राकृतिक, यह एक प्राकृतिक प्रक्रिया है, प्रक्रिया है, ठीक। तो देखिए एग्जाम्पल आपका हमने एक लिखा हुआ है डिफरेंट आपका पहला, यह एक कौन सी प्रक्रिया है? कृत्रिम। और यह आपकी कौन सी प्रक्रिया है? यह आपकी प्राकृतिक होती है, क्योंकि यह आपकी जो नाभिकीय संलयन होती है, ये आपकी नाभिकीय संलयन अभिक्रिया सूर्य के अंदर होती रहती है, ठीक। सूर्य के अंदर जो हमें एनर्जी मिलती है यह आपकी नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के द्वारा ही मिलती है। हमने आपको उस दिन आपको अगले वीडियो में समझाया था, क्योंकि ये जिसमें आपका होता है प्रोटियम के दो कण होते हैं आपस में मिलकर के हीलियम का और जो एनर्जी होती है उसका निर्माण करते हैं, और यह जो क्रिया होती है आपकी नाभिकीय संलयन, यह आपकी सूर्य के अंदर लगातार होती रहती है, जिस क्रिया के द्वारा हमें एनर्जी सूर्य से मिलती रहती है। तो आपका यह, क्योंकि यह आपकी हमेशा अपने आप होती रहती है, इसलिए हम इसे एक प्राकृतिक प्रक्रिया कहते हैं। अब आपका दूसरा एग्जाम्पल आपका होगा, दूसरा डिफरेंट होगा, तो यहाँ लिखेंगे नंबर दो, ठीक। तो आपको याद है कि इस प्रक्रिया में, तो हम लिख देते हैं इसे करने के लिए, इसे करने के लिए अधिक, अधिक ऊर्जा, अधिक ऊर्जा या अधिक ताप, अधिक ताप की, सॉरी इसमें कम होता है, इसमें इस क्रिया करने के लिए कम ताप की आवश्यकता, कम ताप की आवश्यकता होती है, होती है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा जो दूसरा अंतर होगा, ठीक। इस क्रिया को करने के लिए, इस क्रिया को करने के लिए कम ताप की आवश्यकता होती है, यानी कि अगर नाभिकीय विखंडन क्रिया जो होती है आपकी, इसमें हम अगर कम ताप भी होगा तो भी यह क्रिया संपन्न हो सकती है। लेकिन इसी का उल्टा होता है यहाँ पर कि जो आपकी नाभिकीय संलयन क्रिया होती है, इसमें हमें अधिक ताप की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो इसमें लिखेंगे इसे करने के लिए, इसे करने के लिए अधिक ताप, अधिक ताप की आवश्यकता, की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो ये आपका दूसरा हो जाएगा, इसका जो अंतर होगा। इसे करने के लिए हमें कम ताप की आवश्यकता, क्योंकि जो नाभिकीय विखंडन आपकी प्रक्रिया होती है इसमें अगर साधारण ताप रहेगा तो भी यह अभिक्रिया संपन्न हो सकती है, लेकिन जो आपकी नाभिकीय संलयन होती है इसमें हमें अधिक ताप की जरूरत पड़ेगी। क्यों? क्योंकि सूर्य के अंदर जो ताप होता है वह काफी ज्यादा मात्रा में, जिसकी कोई सीमा नहीं है, इसीलिए इसमें अधिक ताप की आवश्यकता होती है, ठीक। जो आपका अगला रहेगा अंतर वो रहेगा आपका नंबर तीन, ठीक।
इसके द्वारा या इससे इससे हमें, इससे हमें अधिक अधिक ऊर्जा ऊर्जा मिलती है मिलती है, ठीक। और जो इधर आपका होता है, इससे इससे कम मात्रा में, कम मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है, प्राप्त होती है, ठीक। देखिए, जो आपकी नाभिकीय विखंडन होती है, इसमें जब न्यूट्रॉनों की बमबारी की जाती है तो उससे काफी ज्यादा मात्रा में आपकी जो एनर्जी होती है वह निकलती है। और जो आपकी नाभिकीय संलयन क्रिया होती है, इस क्रिया के द्वारा हमें कुछ कम मात्रा में, जो नाभिकीय विखंडन की तुलना में हमें इससे कुछ कम मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है। तो इसमें आपका हो जाएगा अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है, इसमें आपका कम ऊर्जा प्राप्त होती है। अब जो चौथा रहता है, तो बता दें आपको, इस जो नाभिकीय विखंडन होती है, इसे हम, इस प्रक्रिया को हम क्या कर सकते हैं, नियंत्रित, नियंत्रित कर सकते हैं। और जो नाभिकीय संलयन होता है उसे हम नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। तो इसमें हो जाएगा, इसे, इसे नियंत्रित, नियंत्रित किया जा सकता है, किया जा सकता है, किया जा सकता है। और इससे नंबर चार आपका हो जाएगा, इसे नियंत्रित, नियंत्रित नहीं किया जा सकता है। देखिए होता क्या है, जो चौथा में लिखा हुआ है, इसे नियंत्रित किया सकता है क्योंकि नाभिकीय विखंडन कौन सी होती है, यह आपकी मानव निर्मित है। अगर मनुष्य चाहे तो यह आपकी प्रक्रिया नहीं होगी, लेकिन ये जो आपकी संलयन होती है इसे हम नहीं रोक सकते हैं क्योंकि यह आपकी कहाँ होती है, सूर्य के अंदर होती है, ठीक। तो देखिए हमने चार आपको डिफरेंट रख दिया जो आपके मेन होते हैं। आपका पहला है, यह आपकी विखंडन होती है, यह एक कृत्रिम है यानी कि मानव के द्वारा की जाती है। यह एक प्राकृतिक है यानी कि यह अपने आप स्वयं होती है, ठीक। उसके बाद दूसरा जो अंतर होगा, इससे, इसे करने के लिए हमें कम ताप, यानी कि इसे करने के लिए हमें कम ताप चाहिए और इसे करने के लिए ज्यादा ताप चाहिए। तीसरा अंतर है, अगर यह प्रक्रिया होगी तो हमें अधिक एनर्जी मिलेगी, क्योंकि इससे ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा निकलती है, और जो आपकी संलयन होती है इसमें कुछ कम मात्रा में एनर्जी प्राप्त होती है। अब इस प्रक्रिया को हम नियंत्रित कर सकते हैं और इसे हम नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। तो ये आपका अंतर हो गया है, आप लोग इसे नोट कर सकते हैं।